नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sumit Rathi, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। अच्छा दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी जो ना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। इसके अंदर में हम बहुत छोटी-छोटी चीजें और बहुत जो हमारी रेगुलर तैयारी है उनका मतलब हमें एक सामंजस्य बनाना पड़ता है। हमने कुछ पढ़ा और हम भूल गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी किसी वीडियो में देखा और हम भूल गए, वो एक दिक्कत होती है। तो देखो, आपके लिए जो मेरी कमिटमेंट है उसमें कभी कोई कमी रही नहीं है और उसी कमिटमेंट को मैं फिर से दिखाने दोबारा से आ गया हूं आप लोगों के लिए। मेरी जो वीडियो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, किसी वीडियो के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं काट के आपके सामने लेके आऊंगा, वो बाइट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पूरा वीडियो दोबारा ना देखना पड़े। सो ये अगेन मेरा जो कमिटमेंट है आपके प्रति, तो ये उसका एक प्रमाण मैं देना चाहता हूं, मैं और कुछ आपके लिए करना चाहता हूं। सो दोस्तों प्लीज इन चीजों को लाइक कीजिएगा, इनको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। जितना प्यार आपने मुझे दिया इनको भी, इन वीडियोस को भी इतना प्यार दीजिएगा। एंड साथ साथ दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे साथ मिलके यूपीएससी को एक साल में क्रैक करना चाहते हैं तो मैं आपको अश्योरेंस दे रहा हूं, हम करके दिखाएंगे। और उसके लिए आप जुड़िए अनअकैडमी के साथ में प्लस कोर्स में। तो प्लस कोर्स में जब आप एनरोल करें तो बात कर लीजिएगा, सिंपल बोल दीजिएगा कि आप कोड यूज करना चाहते हैं SUMIT10। SUMIT10 कोड जब आप यूज करेंगे दोस्तों SUMIT10, तो आपको मिलेगा मेरा गाइडेंस। पूरी यूपीएससी की तैयारी में आप मेरे साथ रहोगे, मैं खुद आपको गाइड करूंगा इस यूपीएससी की तैयारी में और इंश्योर करेंगे कि विद इन 1 ईयर हम इस अनअकैडमी, इस यूपीएससी के एग्जाम को क्रैक कर सकें। साथ ही साथ आप सभी बच्चों से निवेदन करूंगा, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल आपको पीछे दिख रहा है, इससे भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
चीजों के बारे में बात करूंगा polar wandering.
Let's crack it.
Polar wandering का मतलब क्या है यार? मैंने आपको बताया कि अगर पृथ्वी आपका एक चुंबक है तो इसके अंदर में magnetic poles भी होंगे। चुंबक अगर है, आपने देखा ना, कोई भी बार magnet ऐसी होती है तो उसमें एक तो north pole होता है और एक क्या होता है दोस्तों, south pole होता है। क्यों ऐसा क्यों बोलते हैं हम? क्योंकि दोस्तों जब हम आपका जो हमारे पास वो होता है, क्या बोलते हैं उसको यार, अरे कंपास, तो कंपास क्या शो करता है, जिधर कंपास की डायरेक्शन ऐसे जाती है ऐसे, ठीक है, नॉर्थ की तरफ पॉइंटेड होती है ये ऐसे, है ना, और दूसरी ओर क्या होता है दोस्तों, साउथ। अब ये नॉर्थ होता है और ये साउथ होता है, ऐसे ही तो होता है, ये नॉर्थ साउथ ऐसे बोलते हैं हम, ऐसे लिखते हैं। अच्छा, north pole जो है वो कभी north pole को अट्रैक्ट करता नहीं है, तो इसलिए याद रखो जब भी हम नॉर्थ लिखते हैं ना तो उसका मतलब होता है मैग्नेटिक south pole, और जिसको हम साउथ लिखते हैं उसका मतलब होता है मैग्नेटिक north pole. अब ये बात समझने में दिक्कत हो रही है, मुझे पता है, क्योंकि मुझे खुद दिक्कत होती थी, तो इसको थोड़ा सा ध्यान लगाना, इधर इधर फोकस करना। मैं क्या कह रहा हूं दोस्तों, देखो मैं ये कह रहा हूं कि भाई ठीक है, किसी भी चुंबक के ऊपर हम ऐसा लिखते हैं north pole south pole, लेकिन वास्तव में जो हम लिखते हैं ना चुंबक का north pole, वो नॉर्थ नहीं होता, वो साउथ होता है, और जिसको साउथ लिखते हैं वो उसका वास्तव में रियलिटी में वो क्या होता है, उसका वो north pole होता है। ऐसा क्यों सर? क्योंकि ये जो हम डिसाइड करते हैं कंपास के आधार पर करते हैं, और जो कंपास होता है दोस्तों वो उधर पॉइंट करता है जहां पर आपका मैग्नेटिक, ये ऐसे होता है, ठीक है, ये वहां पॉइंट, ये जो इसकी जो नोब होती है ना, यहां पर मेरे पास जो नोब होती है दोस्तों, ये ये नॉर्थ की तरफ पॉइंट करती है। हम मानते हैं कि ये नॉर्थ है और ये साउथ है, लेकिन एक बात बताओ, अगर ये नॉर्थ है तो नॉर्थ और नॉर्थ अट्रैक्ट कर सकते हैं क्या? अरे नहीं कर सकते ना भाई, अट्रैक्शन हमेशा ऑपोजिट चीजों में होता है, ठीक है, ऑपोजिट चार्ज आपस में इंटरैक्ट करते हैं, ठीक है, सो हमेशा ऑपोजिट चीजें ही अट्रैक्ट करती हैं, यहां भी वही होगा। अब ये नॉर्थ है तो इसका पक्का ये नॉर्थ ऊपर की तरफ है, इसका मतलब क्या हुआ, पक्की बात है ये नॉर्थ नॉर्थ को तो अट्रैक्ट कर नहीं सकता, तो यहां क्या रहा होगा साउथ, और यहां क्या रहा होगा, तो जिसको हम नॉर्थ लिखते हैं वो वास्तव में साउथ मैग्नेटाइज होता है, और जिसको हम साउथ लिखते हैं वास्तव में वो नॉर्थ मैग्नेटाइज होता है। ये ऑलवेज ये याद रखना है। और अभी मैंने बताया कि पूरा मैग्नेटिज्म जो होता है ये पृथ्वी के रोटेशन पे डिपेंड करता है, और पृथ्वी ऐसे रोटेट करती है अपने अक्ष के चारों तरफ। तो याद रखना, जो पृथ्वी के अक्ष, पृथ्वी के रोटेशन से संबंधित होने के कारण ये जो magnetic field है ये पृथ्वी के ज्योग्राफिकल एक्सिस से भी संबंधित होता है। पृथ्वी के अंदर चुंबक बन गया, ठीक है, हमने क्या बात की भाई, ये पृथ्वी है, अर्थ है, ठीक है, ये अर्थ है जो रोटेट कर रही है अलोंग इट्स एक्सिस, हमने देखा ये रोटेट कर रही है। अच्छा, ये अगर एक्सिस है तो बताओ मुझे ये बिंदु क्या होगा, 90 डिग्री साउथ, और ये बिंदु क्या होगा दोस्तों, 90 डिग्री नॉर्थ, north pole और south pole, ठीक है। अभी मैंने बात की आपसे कि जियो मैग्नेटिज्म के लिए जरूरी क्या है दोस्तों, रोटेशन। भाई रोटेशन रोल प्ले करता है कि नहीं करता उसमें बताओ। अरे पृथ्वी का परिभ्रमण या मैं कहूं घूर्णन रोल प्ले करता है कि नहीं करता? हां सर करता है भाई, इसी से तो magnetic field बनता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो पृथ्वी के अंदर जो आपका चुंबक का निर्माण होता है ना, जो भी चुंबक का निर्माण होगा वो इससे रिलेटेड होगा। किससे रिलेटेड होगा? आपका ज्योग्राफिकल एक्स, जो हमारे एक्सिस हैं, यानी कि north pole और south pole से रिलेटेड होगा। कहने का मतलब क्या है, यहां पर ये चुंबक बन गया, ठीक है, तो इस चुंबक में मैंने लिख दिया ये north pole, ये south pole, ऐसा मैंने लिख दिया। तो इस ये जो है ये इससे संबंधित होगा। इस हिसाब से यहां पर इस इलाके में यहां पर क्या हुआ, इधर इंडिकेट कर रहा है, तो इसको हमने लिख दिया क्या, north pole. ये कौन सा north pole है, ये मैग्नेटिक north pole है। याद रखना रियल का जो पोल होता है जिसको हम बोलते हैं वास्तव का पोल, ठीक है, वो अलग होता है और ये अलग होता है। सो ये क्या हो गया हमारे पास, this is magnetic north pole, और ये क्या हो गया मेरे पास, this is magnetic south pole. अरे नहीं आई क्या बात समझ में? हाँ नहीं आई सर। मैं ये बोल रहा हूं कि ज्योग्राफिकल एक्सिस और मैग्नेटिक एक्सिस अलग अलग होते हैं। ये कभी भी मूर्खता मत करना, कभी north pole को ही आप मैग्नेटिक north pole बोल दो। जब मैं बोलता हूं ना मैग्नेटिक north pole वो अलग है और जियोग्राफिकल north pole अलग है। कहने का मतलब क्या है, हमारे पास दो प्रकार के पोल बनते हैं, एक तो होता है जियोग्राफिकल पोल और दूसरा होता है हमारे पास मैग्नेटिक पोल, ठीक है।
तो ये मैग्नेटिक, ये ज्योग्राफिकल north pole है, ज्योग्राफिकल south pole है, ये मैग्नेटिक south pole है, ये मैग्नेटिक north pole है, ठीक है, क्योंकि नॉर्थ की तरफ जा रहा है। अब आती है वही वाली बात सेम, अगर ये north pole है तो नॉर्थ तो नॉर्थ को, ये मुझे, मुझे कैसे पता चला, मैंने, मैं गया, मैं व्यक्ति था, कोई भी व्यक्ति हूं मैं, मैं यहां गया इस डायरेक्शन पे, मैंने यहां पे कंपास लिया। अब जब मैंने कंपास लिया तो कंपास जो है वो इधर शो कर रहा था, ठीक है, ऐसे उसकी सुई इधर थी। अब जो सुई है वो नॉर्थ डायरेक्शन को इंडिकेट करती है और ये क्या हो गया, साउथ। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इस डायरेक्शन में क्या हो गया, नॉर्थ हो गया, ठीक है, और इस डायरेक्शन में south pole. तो अगर ये इधर north pole को इंडिकेट कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, नॉर्थ और नॉर्थ अट्रैक्ट हो नहीं सकते, तो इसका मतलब ये मैग्नेटिक north pole है, बट ये होगा क्या, दिस इज मैग्नेटिक, ये मैग्नेटिक south pole की तरह मैग्नेटिज, मैग्नेटाइज होगा, क्योंकि अगर ये south pole नहीं होता तो इसको अट्रैक्ट कैसे करता, नॉर्थ वाली सुई आती नहीं। तो ये भी याद रखना कि जिसको वास्तव में हम north pole लिखते हैं ना, वो मैग्नेटिक north pole नहीं होता, वो मैग्नेटिक south pole होता है। चलिए, तो ये समझ में आ रही बात आपको दोस्तों, नहीं आ रही? देखो मैं क्या बोल रहा हूं, पृथ्वी है, है ना, पृथ्वी घूम रही है अपने अक्ष के चारों तरफ, घूम रही है, चलो ठीक है सर घूम रही है। तो पृथ्वी के घूमने की वजह से ही तो किसका जनरेशन होता है आपका, magnetic field का। अभी पीछे सुना है, पृथ्वी का घूमना और magnetic field दोनों आपस में संबंधित हैं एक दूसरे से। तो जो पृथ्वी का north pole और south pole होगा उसी से रिलेटेड होगा क्या, मैग्नेटिक north pole और south pole. मैं यहां कंपास लेके खड़ा हुआ तो कंपास ने इधर पॉइंट किया, तो इसका मतलब इधर क्या हुआ, north pole, और नीचे की तरफ क्या होगा, south pole. लेकिन मैंने एक बात और बताई, अगर कंपास इधर पॉइंट कर रहा है इसका मतलब ये नॉर्थ नहीं हो सकता, वो पॉइंट कर रहा है नॉर्थ, मतलब अपोजिट अपोजिट अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे को, दैट मींस वो नॉर्थ नहीं है, वो क्या है आपका, वो साउथ है। तो याद रखना जिसको हम मैग्नेटिक north pole बोलते हैं वास्तव में वो साउथ मैग्नेटाइज होता है, ये भी रियलिटी है। अब मैं इसको एक लाइन, लाइन ड्रॉ करो और जो हमारा ये है यहां पर एक लाइन ड्रॉ करो, ये जो होता है ना इसको हम बोलते हैं angle of magnetic, magnetic angle of magnetic dip, ठीक है, इसको मैग्नेटिक डिप बोलते हैं। अब मैग्नेटिक डिप और मैग्नेटिक डेक्लिनेशन ये अलग है। जब भी ये अपने राइट में होता है ना, ये राइट में होता है तो इसको हम पॉजिटिव कंसीडर करते हैं, ठीक है। और अगर ये मान, अब देखो इधर राइट में है, कहने का मतलब जब पृथ्वी का north pole और ज्योग्राफिकल north pole इसके राइट में तो ये ऐसे आएगा, तो राइट में है तो ये पॉजिटिव है, अगर ये लेफ्ट में होता तो ये नेगेटिव मानते हैं हम इसको। आपको पता चल गया magnetic north pole south pole और geographical north pole south pole में क्या रिलेशन है, पता चल गया। चलो आगे बढ़ूं, चलो अब मैं आगे बढ़ रहा हूं दोस्तों आपके साथ। देखो दोस्तों, जियोलॉजिस्ट जो थे या जो आपके जो पृथ्वी की अध्ययन करते रहते हैं, उन्होंने क्या किया, उनके पास में मैग्नेटोमीटर होता है जिससे वो magnetic field को मापते हैं। इन्होंने magnetic field को मापा और जब इन्होंने magnetic field को मापा तो इन्हें समय समय पे क्या पता चला, इन्हें समय समय पे पता चला कि जो आपका मैग्नेटिक north pole है वो और मैग्नेटिक साउथ पोल है वो, ये दोनों ना लगातार अपनी पोजीशन को क्या कर रहे हैं दोस्तों, बदल रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। मैग्नेटिक north pole और मैग्नेटिक साउथ पोल की पोजीशन लगातार बदल रही है। अभी मैंने बताया मैग्नेटिक north pole क्या होता है, south pole क्या होता है, बताया किससे रिलेटेड होता है, बताया। अच्छा, अब मैं क्या कह रहा हूं, जो हमारे अपने जो जियोलॉजिस्ट थे वो स्टडी कर रहे थे और वो स्टडी करते करते उनको क्या मिला, स्टडी करते उन्होंने पाया कि जो हमारा north pole है और south pole है ना, वो एक जगह स्थिर नहीं है। अलग-अलग समय के डेटा से हमें पता चलता है कि north pole और south pole वो अलग-अलग जगह पे पाए गए। इससे हमने एक हाइपोथेसिस दिया कि हमने बोला कि ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पोल है वो घूम रहे हैं, एक जगह पे फिक्स नहीं होते, पोल जो है वो क्या रहे हैं, घूम रहे हैं। ठीक है, देखो कभी पोल यहां दिख रहा है, कभी पोल यहां दिख रहा है, सॉरी इधर नहीं, कभी पोल इधर दिख रहा है, कभी पोल इधर दिख रहा है, कभी पोल north pole इधर दिख रहा है, कभी north pole इधर दिख रहा है, कभी north pole इधर दिख रहा है। तो या तो मतलब क्या हुआ कि ये north pole अलग-अलग है, कहने का मतलब क्या है, एक से ज्यादा north pole है। तो कोई बात नहीं, यहां पे समझो ये क्या है दोस्तों, पोल आपका वॉन्डर कर रहा है, पोल आपके अलग-अलग जाए, तो दो चीजें हो सकती है, या तो पोल एक से ज्यादा है तो वो हो नहीं सकता, ठीक है, ये हो नहीं सकता था, या पोल जो है वो घूम रहा है, अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है। तो उस समय हमने माना कि ठीक है पोल अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, ठीक है, हमने क्या माना, पोल पोजीशन चेंज कर रहा है, उत्तरी पोल और दक्षिणी पोल जो magnetic pole है वो आपका बदल रहा है। सिंपल बात बोल रहा हूं, अभी तक समझ में आ गया आपको कि magnetic field कैसे जनरेट होता है। magnetic field जनरेट होने के बाद में पृथ्वी चुंबक की तरह काम करती है, पृथ्वी में भी उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव बन जाता है, बन गया, ठीक है सर बन गया। अब जियोलॉजिस्ट ने देखा कि ये जो चुंबकीय उत्तरी है और चुंबकीय दक्षिणी ध्रुव है ये एक जगह नहीं टिकता, ये अलग-अलग जगह पे जब हमने रिकॉर्ड किए ना, रिकॉर्ड कहां से किए हमने अलग-अलग जगह पे, चट्टानों के हिसाब से बताऊंगा कैसे रिकॉर्ड होते हैं। तो जब इन्होंने अलग-अलग रिकॉर्ड किया अलग-अलग टाइम का, तो इनको पता चला किसी समय north pole कहीं था, किसी समय north pole कहीं था, किसी समय north pole कहीं था। तो इससे दो ऑब्जर्वेशन निकाली इन्होंने, पहला कि या तो पोल एक से ज्यादा है, या तो पोल एक से ज्यादा है, और या ऑब्जर्वेशन क्या थी कि पोल आपका घूम रहा है। अब पोल एक से ज्यादा हो ये संभव नहीं है, तो दूसरी ऑब्जर्वेशन इन्होंने मानी कि जो पोल है वो क्या कर रहा है दोस्तों, घूम रहा है। तो वास्तव में पोल मूवमेंट नहीं करता, क्या मूवमेंट करती है, प्लेट मूवमेंट करती है। यह बात भी हमें लेट पता चली बाद में। हमने कहा कि ठीक है, इसका मतलब पोल अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग जगह पे थे, तो हमने मान लिया पोल जो है वो अपनी डायरेक्शन, अपनी जगह जो है वो चेंज करते हैं, और इसको हमने बोला polar wandering. So earth magnetic field जो है ये बहुत क्लोजली रिलेटेड है दोस्तों किससे, पृथ्वी के रोटेशनल नॉर्थ से। पृथ्वी देखो, मैग्नेटिक नॉर्थ और रोटेशनल नॉर्थ, जो पृथ्वी का ज्योग्राफिकल नॉर्थ है वो आपस में बहुत क्लोजली लिंक है, ठीक है। Pole of earth not exactly and these magnetic poles wander around. इनका मानना था जियोलॉजिस्ट का पहले कि जो पृथ्वी का पोल है, अब सोचो, आप ध्यान से समझना, अगर चुंबकीय उत्तरी ध्रुव एक जगह से दूसरी जगह पे घूमेगा तो साथ-साथ आपका जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ है वो भी घूमेगा।
क्या ये संभव है? नहीं है संभव। भैया पृथ्वी का नॉर्थ साउथ थोड़ी ना घुमा दोगे तुम, पृथ्वी तो उसी एक्सिस पे घूम रही है, तो वो थोड़ी ना घूमेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि आपके कॉन्टिनेंट ही मूव करते हैं, बाद में पता चला हमें। ये किससे पता चला हमें? कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी से। सो अभी तक हम इतना ही बोले कि भाई क्योंकि पृथ्वी का जो magnetic field है वो पृथ्वी के रोटेशन से क्लोज रिलेटेड है। अगर पृथ्वी का north pole magnetic north और साउथ घूम रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, जो हमारा ज्योग्राफिकल north pole है और south pole है वो भी घूम रहा है। पहले हमने यही कंक्लूजन निकाला। These poles wander because the current in the liquid core changes. और इसकी एक्सप्लेनेशन क्या दी गई कि जो पृथ्वी की कोर के अंदर जो आयन का मूवमेंट है, आयन की मूवमेंट से ही क्या बनता है, करंट बनता है। वो करंट बदलता रहता है क्योंकि आयन की मूवमेंट बदलेगी, उस मूवमेंट से करंट बदलेगा, करंट से magnetic field बदलेगा, उससे मैग्नेटिक पोल बदलेंगे और उससे पृथ्वी का ज्योग्राफिकल एक्सिस बदलेगा। ये थ्योरी दी गई, एक्सप्लेनेशन दी गई, जो बाद में सही साबित नहीं हुई। ठीक है, इट इज स्पीड अप और स्लो डाउन। पृथ्वी का जो magnetic field है, कह रहे हैं कभी वो बढ़ जाता है और कभी वो कम हो जाता है। Hence the location of pole is continuously change over the time which plotted together is known as the polar wandering. इसलिए उन्होंने कहा कि भाई पोल की पोजीशन लगातार बदल रही है और उसी को उन्होंने नाम दिया क्या, Polar wandering, कि पोलर आपका एक जगह से दूसरी जगह पे घूम रहा है, जो कि सत्य नहीं है, जो कि सत्य नहीं है। हमने अभी तक पढ़ा कि पृथ्वी के अंदर में magnetic field बन गया। अब पृथ्वी के अंदर अगर magnetic field बन गया तो मैग्नेटिक नॉर्थ भी बनेगा और मैग्नेटिक साउथ भी बनेगा, बन गया। ये मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ जो पृथ्वी के अंदर बनता है, ये पृथ्वी के रोटेशनल एक्सिस के संबंधित होता है, उसके बहुत रिलेशन में होता है, क्लोज रिलेशन में। ठीक है, और वो कैसे निकलता है मैंने बता दिया आपको। अब एक बात है जो हम वास्तव में जिसको हम नॉर्थ लिखते हैं मैग्नेटिक नॉर्थ, वास्तव में वो मैग्नेटिक साउथ होता है। क्यों, ये भी मैंने बता दिया, क्योंकि कंपास नॉर्थ की तरफ जाएगा तो वो नॉर्थ बोल रहा है, लेकिन वो नॉर्थ होता नहीं है, वास्तव में वो नॉर्थ होता नहीं, क्योंकि नॉर्थ नॉर्थ, ठीक है, सो वो चीज है। सो ये बात समझनी पड़ेगी। तो पृथ्वी में भी north pole और south pole जो है आपके ज्योग्राफिकल, उसी की तरह पृथ्वी के यहां पर भी north pole और south pole जो है आपके वो जनरेट हो जाएंगे। किसके? पृथ्वी के यहां पर, ठीक है, मैग्नेटिक। अब जनरेट होने के बाद में हमने जब स्टडी की तो हमने क्या पाया कि पृथ्वी का जो पोल है मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ, ये लगातार वॉन्डर कर रहा है, घूम रहा है, एक स्थान से दूसरे स्थान पे से घूम रहा है। ठीक है, हमने प्लॉट किया तो हमने कहा ठीक है भैया, इसका मतलब ये है कि पोल जो है हमारे वो अपनी लगातार दिशा जो है, स्थिति जो है, अपनी पोजीशन जो है वो लगातार क्या कर रहे हैं, चेंज। और इसी को हमने बोल दिया Polar wandering. क्या बोल दिया हमने? Polar wandering. और Polar wandering जो है हमने इस प्रकार से डिफाइन कर दिया। हमने रीजन क्या दिया, पोल क्यों घूमते हैं? देखो पोल इसलिए घूमते हैं एक जगह से दूसरे स्थान पर कि magnetic field कभी बढ़ जाता है कभी घट जाता है। ये किसकी वजह से होता है? जो पृथ्वी के कोर के अंदर में जो लावा फ्लो कर रहा है ना, कभी तो वो स्पीड अप हो जाता है, आयन का फ्लो बढ़ जाता है, और कभी आयन का फ्लो घट जाता है। उसकी वजह से magnetic field बदलता है, उसकी वजह से पोल की दिशा बदलती है। और जब पोल एक जगह से दूसरी जगह पर जाएंगे तो इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको बोलते हैं Polar wandering.
और कई बार तो क्या होगा, कई बार तो ये होगा जो मैग्नेटिक north pole है वो मैग्नेटिक south pole बन जाएगा और जो मैग्नेटिक south pole है वो मैग्नेटिक north pole बन जाएगा। ऐसा भी होगा, ऐसा भी देखा हमने जियोलॉजी में, हमने ऐसा भी देखा है कि समय समय पर पृथ्वी का जो मैग्नेटिक नॉर्थ था वो मैग्नेटिक साउथ बन गया और जो मैग्नेटिक साउथ था वो मैग्नेटिक नॉर्थ बन गया। इसी को हमने क्या नाम दिया दोस्तों, इसको हमने नाम दिया polarity reversal, polarity का चेंज होना। Polar wandering समझ में आ गया। अगला टॉपिक है polarity reversal, ये भी समझ में आ गया। पृथ्वी का मैग्नेटिक north pole और south pole wander करता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। अब इस घूमने की वजह से क्या होता है, इस घूमने की वजह से आपकी जो जो आपकी जो पोल्स हैं उनको हम बोलते हैं Polar wandering. हमने देखा कि Polar wandering लगातार होती रहती है और एक टाइम ऐसा भी आता है जो मैग्नेटिक नॉर्थ है वो साउथ बन जाता था और साउथ जो था वो नॉर्थ बन जाता था। बस इसी को हम बोलते थे polarity reversal.